दो दो बीवियों वाले armaan malik को Bigg Boss के घर में घुस के मीडिया वालों ने ऐसे लताड़ा है, ऐसे लताड़ा है कि खुद अब armaan malik Bigg Boss के घर में ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मुझे अब इस घर से बाहर निकलना है, मुझे Bigg Boss का खिताब नहीं जीतना है। साथ में एक खेल हुआ जिसमें दो टीम थे, armaan malik को संचालक बनाया गया और चालाकी से armaan malik ने अपनी पत्नी और अपने मित्र रणवीर शौरी को जो है बचाया है। लेकिन कैसे ये खेल, ये चालाकी उनके ऊपर उल्टा पड़ गया है और अब Bigg Boss के घर से armaan malik बाहर हो सकते हैं, वो सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। पहले नमस्कार, मेरा नाम राकेश है और आप PRAYAS NEWS पे ये वीडियो देख रहे होंगे। जो लोग Bigg Boss को देखते हैं, Bigg Boss OTT season follow कर रहे हैं, सिर्फ उन्हीं के लिए ये वीडियो है। तो अगर आप Bigg Boss को नहीं देखते हैं तो इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर दें। अब देखने वाले लोगों के लिए देखिए, सबसे पहले कल जो है मीडिया वाले Bigg Boss के घर में गए हैं और तमाम लोगों से बहुत सारे सवाल पूछे गए, लेकिन 80% सवाल जो है armaan malik के लिए होता है। ये अरमान भाई साहब दो पत्नियों वाले व्यक्ति हैं और कहते हैं कि हम दो बीवियों को रखे हुए हैं। इस पे भी सवाल पूछा गया। इनसे सवाल पूछा गया कि आप अपनी पत्नी को छोड़ के मात्र 7 दिन में अपनी पत्नी के ही दोस्त से शादी कर लेते हैं। वो पत्नी को आप छोड़ते हैं जो आपके लिए अपने घर को, अपने माता पिता को छोड़ के आई थी, लेकिन 7 दिन भी आपको नहीं लगा और उसको छोड़ के आप उसके ही एक दोस्त से शादी कर लेते हैं और ऐसे में आप दूसरे के कैरेक्टर पे सवाल उठाते हैं, उसके बारे में क्या कहिएगा? दो पत्नियों को रखे हैं, ये कहने का आपका मतलब क्या है? विशाल को जो इन्होंने थप्पड़ मारा था अपनी पत्नी को खूबसूरत कहने पे, उस पे भी बहुत सारे सवाल आए और ऐसे ऐसे सवाल आए ना जिससे खुद armaan malik जो है मीडिया वालों के जाने के बाद ये कहते हुए नजर आए कि अब मुझे ये शो नहीं जीतना है, मुझे घर से बाहर जाना है। इतना ही नहीं, armaan malik के बेशर्मी का हद तो तब देखा गया जब मीडिया वालों पे ये आरोप लगाने लग गए कि ये लोग व्यूज के लिए इस तरह की बातें कर रहे हैं, तो बाहर इनकी पत्नी जो है वो डिवोर्स की बात कर रही है, तलाक की बात कर रही है, तो शायद वो भी व्यूज के लिए ही किया जा रहा होगा। खैर, एक गेम में जो है नॉमिनेशन का गेम चल रहा था और दो टीम बंटता है। एक तरफ जो है सना मकबूल होती है, कटारिया होते हैं, उसके बाद साई केतन होते हैं और दूसरे टीम में रणवीर जो अरमान के दोस्त हैं जी और अरमान की पत्नी कृतिका होती है। अब अरमान चूंकि संचालक थे इस खेल के, तो वो नॉमिनेट करने के लिए जो है टीम को चुनते हैं। वो टीम होता है कटारिया, सना मकबूल और साई केतन का। अब देखिए, ये जो है Bigg Boss का भी एक चाल था बाहर निकालने का। साफ साफ टीम जिस तरह से बांटा गया था, दिख रहा था कि किसी भी कीमत पर कृतिका को armaan malik जो है नॉमिनेट करने के लिए नहीं चुनेंगे, रणवीर को नहीं चुनेंगे क्योंकि इन्हीं का भजन ये गाते रहते हैं। तो ऐसे में Bigg Boss भी शायद ये चाहते थे कि कटारिया को जो है नॉमिनेट करना है और किसी तरह से बाहर कर देना है। और यहां पे चाल ये भी चला गया कि उल्टा वोटिंग कराया जा रहा है। पहले होता था कि सेव करने के लिए वोट पड़ता था तो कटारिया वगैरह को वोट अच्छे जो है संख्या में मिलते थे, लेकिन इस बार Bigg Boss के द्वारा चाल चला गया कि अब की बार जो है बाहर निकालने के लिए वोटिंग होगी। तो लोग कंफ्यूज हो गए, बहुत सारे वोट जो है इधर उधर जा रहे हैं, लेकिन फिर भी ये चाल भी जो है अरमान मलिक पे उल्टा पड़ गया है। और चूंकि ये भी नॉमिनेट है ही, तो सबसे ज्यादा वोट अभी तक जो खबर आ रही है अरमान मलिक के लिए ही पड़ रहा है घर से बाहर निकालने को लेके। तो ऐसे में अरमान मलिक जो है वो अब बहुत जल्द Bigg Boss के घर से बाहर भी निकल सकते हैं। देखिए, शिवानी कुमारी और विशाल पांडे के घर से बाहर निकलने के बाद Bigg Boss के मेकर्स पे भी ये सवाल उठने लग गया कि Bigg Boss जानबूझ के चाहते हैं कि कटारिया हो या विशाल पांडे हो या शिवानी हो, इन लोगों को जल्दी से जल्दी बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए। विशाल पांडे और शिवानी को बाहर का रास्ता दिखा भी दिया गया, लेकिन अभी कटारिया बैठे हुए हैं शो में और कटारिया फाइनलिस्ट के नजर में देखे जा रहे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि कटारिया को जीतने से कोई नहीं रोक सकता। ऐसे में जानबूझ के Bigg Boss के मेकर्स के द्वारा ऐसे ऐसे खेल वहां पे कराए जा रहे हैं, ऐसा ऐसा गेम दिया जा रहा है जिससे ये लोग जो है जल्दी से बाहर आ जाएं। लेकिन इस बार जो है चाल उल्टा पड़ गया है और अरमान मलिक जो है उनको सबसे ज्यादा वोट मिले हैं घर से बाहर निकलने के लिए। उसके बाद साई केतन जो उनके ही टीम के माने जाते हैं, इनको भी वोट मिल रहे हैं घर से बाहर निकलने के लिए। तो माना यह जा रहा है कि अब इन दोनों में से कोई एक घर से बाहर निकलेगा। अरमान मलिक, उनकी पत्नी कृतिका जो अरमान मलिक के साथ साथ ही Bigg Boss में इतना आगे तक आ गई है, फाइनलिस्ट अब बनने वाली है भाई। तो ऐसे में अब देखना और इंटरेस्टिंग होगा कि जब पहले ही अरमान मलिक जो है वो बाहर हो जाए जनता के वोट के आधार पे। हालांकि अभी भी रणवीर को एक्स्ट्रा कोई पावर जो है दिया जा सकता है बाहर वाले के नाते या फिर हेड ऑफ हाउस के नाते, तो ये चाहे और Bigg Boss अगर Bigg Boss अगर नया चाल चल दे और अगर रणवीर को ये पावर दे दे तो शायद अरमान को सेव कर लिया जाएगा। और ऐसे में साफ साफ ये दिखेगा कि Bigg Boss के मेकर्स चाहते ही नहीं है कि कटारिया विनर बने। तो कुल मिला के आप ये समझिए कि Bigg Boss OTT season 3 का वर्तमान में स्थिति ये है कि अरमान मलिक या तो घर से बाहर होंगे या Bigg Boss अगर कोई नया प्लान करते हैं, बचाने का प्रयास करते हैं, तब रणवीर के द्वारा अरमान को सेव कर लिया जाएगा। ऐसे में सना मकबूल या फिर कटारिया या साई केतन जो है घर से बाहर हो सकते हैं। आपको क्या लगता है कौन घर से बाहर निकलेगा? साथ में यह बताइएगा कि अगर आप ये सीजन देख रहे हैं तो Bigg Boss का इस बार का विनर कौन हो सकता है, उनका नाम भी जरूर लिखिएगा। बाकी इस वीडियो को अब यहीं पे समाप्त करेंगे। यहां तक वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद।